लेकिन आज हम इनसे बात करेंगे जो नेपाल के पोखरा में विमान हादसा हुआ और लगभग उसमें बहत्तर लोगों की जान चली गई, जिसमें अड़सठ यात्री थे और लगभग उसमें चार चालक दल के सदस्य थे। क्या कैसे हो गई इसके बारे में कुछ बताइए।
ये घटना जो हमारे नेपाल में बार बार हो रहा है और पता नहीं ये नेपाल सरकार क्या लेकर बैठी है कि अभी तक इस पे कोई जांच कमेटी खाली नाम का गठन किया है, वो भी 35 दिन का जो मियाद दिया है 35 दिन तक सब लोग भूल जाएंगे और ये लोग अभी तक इसका कोई जांच, अभी तक कोई रिपोर्ट नहीं आया है।
लेकिन जो वहाँ का बनाया गया है एयरपोर्ट, वो भी चाइना के मदद से बनाया गया है।
क्या है कि जो नेपाल को आपको मालूम है कि हर देश सहयोग करता है, ठीक है, सहयोग के नियत से दिया होगा। और एयरपोर्ट जो है हमारे प्रधानमंत्री प्रचंड पुष्पा कमल दाहाल जो उद्घाटन किए थे, आपको मालूम है ही है।
ले, लेकिन बहुत सारे लोगों का आ रहा है कि चाइना ने इसमें सहयोग किया था, इसीलिए इतनी बड़ी दुर्घटना हो गई।
नहीं नहीं, ऐसा कोई बात नहीं। मेन दुर्घटना होने के कारण क्या है कि जो हमारे नेपाल सरकार है, देश में किसी देश में जो विमान चलने की आवश्यकता नहीं है, उसको अनुमति नहीं मिलता है दूसरे देश में, ऐसा प्लेन खरीद के प्राइवेट कंपनी लाती है और नेपाल सरकार की मिली भगत में और उसको दिया जाता है, ठीक है। और हमारे नेपाल सरकार अपने कमीशन के लोभ में उसको खटारा जो एरोप्लेन है उसको चलाते हैं, इसीलिए पटक पटक दुर्घटना होता है। आप देख लीजिए कि 2011 से लेकर अभी तक लगभग आपको तेरह दुर्घटना हो चुका है।
आ, कितने दिनों में तेरह दुर्घटना हो गई?
2011 से लेकर 2022 तक।
अच्छा, ये भी सुनने को मिल रही है जो जिसमें लैंडिंग कराने के दौरान जो दिशा था, उन्होंने परमिशन मांगा कि मुझे दूसरी दिशा से कराना है, और कुछ लोगों का कहना है कि दिशा बदलने के कारण ही दुर्घटनाग्रस्त।
नहीं, ऐसा कोई बात नहीं है। मैं अपना ये गलती छुपा रहे हैं। सबसे बड़ा गलती अगर किसी का है तो नेपाल सरकार की है, क्योंकि सबसे पहले जो प्लेन खरीदते हैं, जो कोई इंसान बैठ नहीं सकता, दूसरे को देश में चल नहीं सकता, उसका अनुमति नहीं मिलता, ऐसे खटारा प्लेन प्राइवेट कंपनी की मिली भगत में और ये लोग कमीशन के लालच में जो प्लेन लाकर चलाते हैं, इसके कारण से हुआ। आप बताइए, जो आप चढ़ते हैं वो आपको दो करोड़ तीन करोड़ को गाड़ी पे चढ़िएगा, नया टेस्ट करके चढ़ना पड़ेगा। और जो जनता चढ़ेगा वो प्लेन में, वो प्लेन खटारा हो कैसी भी हो, उसको आप प्राइवेट कंपनी से खरीद के और उसको आप चलवाइएगा।
और आपको बता दें कि मार्शल आर्ट का ट्रेनिंग भी देते हैं और टीचर भी हैं। और दूसरी बात यह है कि जी जो विमान का हादसा हुआ पोखरा में, आपको बता दें कि इंडिया के किंग फिशर किंग फिशर में वो चलता था और उसे पंद्रह साल हो गया था, उसे इंडिया सरकार ने रिजेक्ट कर दिया था। और उसी विमान को हालांकि हमने भी देखा था कि उसी विमान को जो नेपाल के कुछ उद्योगपति हैं, पैसे वाले हैं, वो लोग खरीद के और नेपाल से मिलजुल के जो सरकार होते हैं, कर्मचारी होते हैं और वो लोग पेंट रंग पेंट करके चलाते हैं।
हाँ वो नेपाल से खरीद के लाए थे और खरीद के वो खटारा जो चीज़ ले आकर उसके बाद वो नेपाल में चलाए थे, भारत से खरीदे थे।
तो कहीं ना कहीं बहुत सारे लोगों का जो अरमानों था, उनकी अरमानों चंद सेकेंडों में, चंद मिनटों में बिखर गई। कैसे हवाई जो है प्लेन है, कैसे आ रहा है, कैसे चंद सेकेंडों में आग की गोला बन गई। आप देखे होंगे लोग उसमें मृत्यु और बहत्तर लोगों का परिवार बिखर गया। कहीं ना कहीं ये बहुत बड़ी घटना थी और जिसे पूरा नेपाल दहला, साथ साथ भारत भी दहल उठा। ये शख्स हैं, आप शायद इन्हें जानते होंगे क्योंकि कुछ दिन पहले भी यह नेपाल से दिल्ली तक पैदल यात्रा किए थे। बने रहिए हमारे साथ अगले अपडेट के लिए, तब तक के लिए जय हिंद, जय।